हेलो एब्रीवान वेलकम बेक टू मैं चैनल तो मैं आज आप लोग के साथ सेर करने वाली हूँ चिकन बिर्यानी रेसिपी जो सेर के रहा है मेरे एक रिलेटिव में एक नॉर्मेल लुलस में तुएन हाफ ग्लास बस्मिती राइस एंड तुएन हाफ ग्लास ऑफ वाटर फिर इसमें लॉंग इलैक्षियर दाल चीली डाला है फिर थोड़ा सा देशी गी भी डाला है फिर इसमें डाला है नमग और इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है प्रेसर बुकर कर लगा दिया है और इसे वान विसल आने तक पकाए नहां पे लिया है चिकन फिर इसमें डाला है जिंजर गार्लिक पेस्ट ओनियन ओरियंडर पावडर कीमिन पावडर रेच चिली पावडर हल्दी थोड़ा सा नमग फिर इसमें थोड़ा सा लेमन डाला है फिर इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है कढ़ाय में तेल घरम किया है और उसमें ओनियन फ्राइ किया है कढ़ाय में पेल दिया है फिर इसमें तिछ पत पर डाला है फिर जीरा और थोड़ा सा अनियन अच्छे सब्सक्राइब ब्रिन चिल्ली और इसे फ्राइ किया है फिर इसमें मेरिनेट किया हुआ चिकेन डाला है अब जैसे चिकेन बनाते हैं इसे चिकेन को इसे मिक्स किया है थोड़ा सा रेक्चिली पाउडर डाला है अब को तीखा पसंद है तो आप लोग ज्यादा भी डाल सेकते हैं पूरसं नमग फिर इसमें टोमीटो डाला है फिर इसमें डाला है पिडियानी मसाला फिर चिकेन बनके भी रेडी है भी प्रेसर्वकर में थोड़ा मस्टर्ड और डाला है और इसमें चिकेन डाला है पर इसमें कट डाला है फिर थोड़ा सा पानी डाला है इसे इस से मिक्स कर दीजिए फिर बिरियानी के लेरिंग के लिए आप उसे चिकेन के ऊपर राइस के दीजिए पर इसमें प्रॉइक केया हुआ अनियन डाला है तो फिर कॉरिएंडर लिपस और ग्रिंचिनली अपर इसी प्रोसेस को कंटिनूँ रखिए आप आप अब पोटेटो भी डाल सकते हैं पोटेटो भी डाल सकते हैं थोड़ा सा गी डाला है अब प्रेसर को करके धक्तन को इसे धक दिजिए और इसे पास से साथ में पहने दिजिए तो अभी राइता के लिए यहां पे लिया है कर्ण तो इसमें अनियन डाला है कामटो जुआ केंज़ अनियन डाला है कर्ट कम हो गया तो थोड़ा सा यहां पर कर्ट डाला है फिर इसमें थोड़ा सा नमक डाला है यहां पर पाउडर और थोड़ा सा सुगर अच्छे से मिश्क पर दिया है तो अभी पंकिर वेडी है राइटा अगर अगर आपने रसिपी पसंदाया हुगा और अगर आपने रसिपी पसंदाया हुगा तो प्लीज इस चैनल को लाइक शेरें शिप्सक्राइब कर देजिया और साथ पूच्यों बेल इकन है उस भी प्रस कर देजिए ताकि मों जब पीडियो डालो आपके पास नोटिपि बाहर आपके दोच्पर आपके जब आपके पास पास नोट को पास तोको बात में पास fanपके प्लााप कर दोbig आपके पास